सबसे पहले हमने फेमरल साइट को अच्छे से बेटाडीन से साफ करना है। उसके बाद 6 से 8 मिलीलीटर लोकल एनेस्थाइजर देना है। फेमरल वेन पंक्चर के लिए पहले फेमरल आर्टरी को फिंगर से अच्छे से चेक करना है, फिर एक से दो सेंटीमीटर अंदर की तरफ पंक्चर करना है। निडल जैसे ही अंदर इंसर्ट करोगे तो आपको निडल में ब्लड आते दिख जाएगा। ब्लड आते ही फेमरल शीथ की गाइड वायर को पुश करना है। Push slowly and carefully. धीरे धीरे से वायर को अंदर धकेले, जोर से वायर को अंदर ना डालें।
वीडियो पूरी देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी हम आगे बढ़ते हैं।
फिर पंक्चर निडल को धीरे से बाहर निकाल कर गाइड वायर के ऊपर से शीथ को ले जाना है। शीथ को डालने के बाद शीथ की गाइड वायर और डिलेटर को धीरे से बाहर निकाल देना है। डिलेटर और शीथ को बाहर निकालने के बाद शीथ को अच्छे से एक, दो बार एनएस से फ्लश कर देना है। इस तरह की टेक्निक से पेशेंट को आप आसानी से फेमरल वेनस शीथ डाल सकते हैं।